हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल मेकअप study में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Polytechnic सेमेस्टर एग्जामिनेशन के बारे में। यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा क्या एक जेन्युइन तरीका होता है लास्ट सेवन डेज स्टडी करने का, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट्स की कमेंट ये आते हैं कि सर हमने सारा सब्जेक्ट तो स्टडी कर लिया है, लेकिन लास्ट के जो सात दिन बचे हैं उसमें किस तरीके से हम कौन कौन सब्जेक्ट किस किस टाइम पे पढ़ें जिससे हमारा जो प्रिपरेशन है वो स्ट्रॉन्ग हो। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे लास्ट के सेवन डेज जो होते हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। आपने साल भर क्या पढ़ा है क्या नहीं पढ़ा है उससे मतलब नहीं होता है। यहाँ पे अगर लास्ट आप सात दिन नहीं पढ़ते हैं तो आप एग्जामिनेशन में अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पाएंगे, ये हंड्रेड परसेंट गारंटी मैं देता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों आपने देखा होगा बहुत सारे स्टूडेंट्स साल भर पढ़ते हैं लेकिन लास्ट के दिनों में थोड़ा लापरवाही कर जाते हैं, इसकी वजह से उनके जो है बैक आ जाते हैं या फिर कंपार्टमेंट आ जाते हैं। तो दोस्तों सपोज करते हैं ये आपका स्कीम है जो कि किसी भी ब्रांच का हो सकता है। तो यहाँ पे मैंने एनालिसिस किया कि फाइनल ईयर में आपके जो हैं चार सब्जेक्ट हैं और पाँच सब्जेक्ट हैं। यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट्स के चार सब्जेक्ट हैं और बहुत सारे स्टूडेंट्स के यहाँ पे पांच सब्जेक्ट हैं। तो मैंने यहाँ पे पांच सब्जेक्ट वाले स्कीम को उठाया है और मैं बताने वाला हूँ कि आप इन पांच सब्जेक्ट को सात दिनों में किस तरीके से प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये है हमारे लास्ट के सेवन डेज़ जिन्हें हम सात पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात। अब दोस्तों आप लोग यहाँ पे स्कीम में देख पा रहे होंगे जो हमारा यहाँ पे पाँचवा सब्जेक्ट है उसको हम लास्ट के जो सेवन डेज़ हैं उसको हम पहले दिन पढ़ेंगे, यानी कि पाँचवें सब्जेक्ट को हम पहले दिन पढ़ेंगे। इसी प्रकार हम चौथे सब्जेक्ट को दूसरे दिन पढ़ेंगे और तीसरे सब्जेक्ट को तीसरे दिन पढ़ेंगे। तीसरा सब्जेक्ट तीसरा दिन, दूसरा सब्जेक्ट चौथा दिन, पहला सब्जेक्ट पाँचवा दिन। इसी तरीके से जो है हम जो पांच सब्जेक्ट हैं वो लास्ट से शुरू करते हुए पाँच दिन में ख़त्म करेंगे। और जो इसका क्रम होगा वो कुछ इस टाइप का होगा, नीचे से ऊपर और ऊपर से नीचे। दोस्तों अब हम आगे बात कर लेते हैं अपने बचे हुए दो दिनों के बारे में, यानी कि इन दो दिनों में हमको करना क्या है। हमको करना ये है कि जो हमारा पहला दिन है दो दिन में से, उसमें क्या करना है, पर सब्जेक्ट डेढ़ घंटे, पर सब्जेक्ट डेढ़ घंटे आपको पूरे दिन में पांचों सब्जेक्ट को रिवाइज करना है। यानी कि एक सब्जेक्ट डेढ़ घंटा, दूसरा सब्जेक्ट डेढ़ घंटा, इसी प्रकार ऐसे ऐसे करके पांचों सब्जेक्ट को डेढ़ डेढ़ घंटे करके रिवाइज कर लेना है। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं अपने लास्ट वाले दिन की, यानी कि जो हमारा लास्ट का दिन बचा है वो उस दिन को हम क्या करेंगे, यानी कि कल हमारा पेपर है, आज पूरा दिन हम क्या करेंगे। जो हमारा पहला सब्जेक्ट है, जो हमारा पहला सब्जेक्ट यानी कि कल है, केवल उसी सब्जेक्ट को पढ़ेंगे, ना कि किसी अन्य सब्जेक्ट को। यानी कि हम केवल पहले सब्जेक्ट पर फोकस करेंगे, बाकी का हमारा जो सब्जेक्ट है वो रिवाइज हो चुका है एक दिन पहले। तो दोस्तों ये वो स्मार्ट स्ट्रेटजी है जिसको आप यूज़ करके अपने पांचों सब्जेक्ट को सात दिन में अच्छे तरीके से प्रिपरेशन कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि आप लोग प्रिपरेशन किस तरीके से करेंगे, क्या आपके पास स्टडी मटेरियल है, आपको किस स्टडी मटेरियल से प्रिपरेशन करनी चाहिए। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपके पास या फिर क्लास नोट हो, या आपके सेल्फ नोट हो, या फिर आपके पास विद्या क्वेश्चन बैंक हो, या फिर Saran हो, या फिर आपके पास गोल्ड हो, तो आप इन सभी तरीक़ों से किसी भी तरीके से प्रिपरेशन कर सकते हैं। बेसिकली अगर आपके पास Saran हो या फिर गोल्ड हो जो कि प्रीवियस ईयर पेपर होते हैं। अगर आपके पास ये दो चीज़ें हों तो आप इसी लास्ट के दिनों में इसी से प्रिपरेशन करिए। अगर ये आपके पास दोनों चीज़ें नहीं हैं तो आपके पास जो भी मैंने बताया वो सारी चीज़ें हों, आप किसी भी तरीके से प्रिपरेशन कर सकते हैं। दोस्तों हम बात करते हैं one of the important things कि आपको फिगर और थ्योरी याद कैसे करना है। ये दो चीज़ें आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे स्टूडेंट्स की कमेंट्स ये होते हैं कि सर हमको जो थ्योरी होती है वो जल्दी याद नहीं होती है या फिर फिगर प्रॉब्लम होती है। तो दोस्तों जो थ्योरी होती है उसको आप जनरली पढ़ लेते हैं, लेकिन आप लोग अगर उसको रटने की कोशिश करते हैं तो वो आपका रट्टा नहीं हो पाता है। बहुत सारे स्टूडेंट्स उसको रट भी लेते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स उसको समझ लेते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स उसको समझ नहीं पाते हैं। तो दोस्तों मैं आपको one of the best things बताने जा रहा हूँ कि आप थ्योरी को किस तरीके से पढ़िए कि आपको वो याद हो जाए। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि मान लीजिए आपका थ्योरी है, यहाँ पे थ्योरी लिखा हुआ है, कुछ ऐसे लिखा हुआ है, तो इसमें क्या करना है, कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट वर्ड को यहाँ पे सर्च करना है जिससे ये थ्योरी कंप्लीट होती हो। तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोग कैच करेंगे उस थ्योरी में से और उसको यहाँ पे साइड में लिख लेंगे। और आप क्या करेंगे, इसी तरीके से जब आप रिवाइज करेंगे लास्ट में तो आप इन इंपॉर्टेंट पॉइंट को देख लेंगे। तो जैसे ही आप इन इंपॉर्टेंट पॉइंट को देखेंगे तो आपको वो थ्योरी जो है कुछ कुछ अपने दिमाग में वो छपने लगेगी। और बात कर लेते हैं अब फिगर की, तो आप फिगर का प्रैक्टिस कैसे करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे इंजीनियरिंग लाइफ में, इंजीनियरिंग स्टडी में फिगर एक बहुत ही महत्वपूर्ण यहाँ पे भूमिका निभाता है, क्योंकि जब टीचर यहाँ पे आप लोगों की कॉपी को चेक करता है, अगर आपने फिगर बनाया है और थ्योरी कम भी लिखा है तो आपको पूरे मार्क्स दे देता है। दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ एक फिगर को याद करने का एक प्रॉपर तरीका क्या होता है। दोस्तों किसी फिगर को आप देखते हैं तो उसका एनालिसिस करते हैं। उसका एनालिसिस इस प्रकार कीजिए कि उसमें कितने डिब्बे हैं, कितने खाने हैं, और वे जो फिगर बना हुआ है उसमें जो है उसके पार्ट्स कौन-कौन से हैं। आप उनके पार्ट्स को अपने माइंड में सेट कीजिए, कौन सा पार्ट्स किस साइड में बना हुआ है, और आप उस फिगर को अपने दैनिक जीवन में किसी अन्य वस्तु से रिलेट करिए कि ये तो इस चीज़ की तरह दिखता है, ये तो उस चीज़ की तरह दिखता है। तो आप अगर उनको अच्छे से रिलेट कर लेंगे और आप उनके पार्ट्स को, उनके कंपोनेंट को अपने माइंड में सेट करेंगे और आप फिगर को बार-बार बिना देखे हुए बनाइए, जहां आपकी गलती होती है उसको आप फिर से देख करके सुधार सकते हैं। आशा करता हूं दोस्तों वीडियो को पसंद आया होगा। वीडियो को पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सपोर्ट एंड सब्सक्राइब करिए।